महेश भट आया हेलमेट पहन के फ्वेशिल्ड आ उसके बाद बोल रहा हाँ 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 माने कुछ से चेड़े पर कोई शिकानी नहीं है पसीने नहीं है अर यार पुलिस बुला रही है मने कहीं ऐसा लगे कि पैंट्रोंड में हागोग दे ऐसा कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं 15 मीनिट मैंने क्या बोला पत्रकार मोद है हम बिहारी है असाथ में बिहारी पुलिस थूख दे तो जमीन में छेद हो जाए 15 मीनिट से रिया चक्रवर्ती को मिल जाए बिहार पुलिस को मिल जाए सब कुछ साप हो जाएगा कि इसके पीछे बड़ी मचली कौन है लेकिन रि पीछे बड़ा असा जितने भी तार जूरे हुए हैं उस सब अपने आप आते जाएंगे सामने लेकिन रिया चक्रवर्ती के सामने इस सब लोग ढाल बनके खड़े हैं वो चाहे सरकार हो महरास्टा सरकार हो मुंबई पुलिस हो अनील देशमुक हो चाहे वालीवूड का ज प्रकार्ण पत्रकार लोग जिस तरह से लगातार इस पर कोश्चन किये जा रहे हैं कहीं न कहीं ये उन तमाम लोग जो बैठे हुए हैं वहां अंध बनके अंधा बनके गूंगे बनके बहड़े बनके उनको जगाएगा तरह रिया चकरवर्ती को लेकर तमाम तरीके की कॉश्चन किये जा रहे है तो जो वकील एक दिन के 10 लाख रुपे लेता है तो उसकी फीस रिया चकरवर्ती कहा से देंगी या उनकी बेटी जो पुजा भठ है वो देंगी पईसा कमी नहीं है रिया चक्रवर्ती के पास अभी मन्यू से छीन के तो ले के गई है ही, अपने सचुराल महेश बढ़ के पास नहीं तो पूजा बढ़ देगी उसके बेटी रिया चक्रवर्थी कि जो महेस बढ़ या पूजा बढ़ देंगी बताईए जो लड़की बिंगो चिप्स खरीद नहीं सकती है जो लड़की लोन लेके आईबरो बनवाती हो अपने पैसे से अपने खरीद सकती अब वो लड़की इतना बड़ा वखील सतीश मानिशिंदे टॉप टेन लॉयर क्रिमिनल लॉयर में से एक यो चुनी है जुसको यह नहीं पता कि बैंडरा सीलिंग कहां बना हुआ है अब वो सतीश मानिशिंदे का पता लगा लिया देट्स मीन कि इसके पीछे बड़ा हुद बड़ी साजिस है अब बहुत बड़ा समराज जे लोग खड़े हैं जो अपनी बहु को अब किसी के बहु लगेगी रिया या कोई अपनी पतनी को बचाना जाता है किसी के पतनी है या वो रिया ये बचाने के लिए पूरा सतीश मानी सिंदे जाए दिवार खड़ा किया गया है लेकिन बिहारी जो लड़का मड़ा है जिसकी हत्या हुई है वो बिहारी था अब उसके चीफ फिनिस्टर नितीश कुमार हैं माननी है हम तो बिहारी लोग हैं थूख दे तो जमीन में छेद हो जाए नितीश कुमार जी ने अब मान गए हैं कि अगर तुम नहला चलोगी तो हम दहला चलेंगे उसने सतीश मानी सिंदों को किया तो हमारी नितीश कुमार मानी नितीश कुमार ने मूकुल रोतगी जो सुप्रीम कोट के मानी लॉयर हैं और धासू और फारू दबंग वकील हैं तो अगर तुम एक चल तुम डाल डाल हम पात पात रिया चकरवर्ती को गिर्यफतार होना ही होगा और अगर होती है तो जितने उसके पीछे समड़ाज में लोग आप ऑक्सिजन दे रहे हैं लगातार कल आपने देखा होगा इना बिल देखा होगा पत्रकार महदे आपने एक भुता मुवी है एक ग भड़तों जिन्दा है तुम्हारी बेटिया पूजाभर तो जिंदी है हम्हारा इनसाफ बेटा तो हमारा खोया है पूटर तो हमारा खोया है भाई तो मेरा खोया है सत्यों में सजदर बोलना चाहिए और तुम्हें इसाफ मिलेगा कहां से, वो तुम्हारा boyfriend नहीं था, सुसान सिंग राजपूत, तुम्हारा ATM था, तुम्हारा bank था, तुम्हारा RBI यह था वो, सुसान सिंग राजपूत एक डाम को लगातार पालता रहा, सुसान सिंग राजपूत को पता ही ने चला कि यह हरप ले पत्रकार महोद्या मैं लागातार इस मामले को बिशलेशन कर रहा हूं मैं रो दिया जब वो मैंने सुना कि चॉकलेट पे सुसान सिंह राजपुत उचल जाता था अकिंदा लोखंडे ने बताया कि चॉकलेट पे एक प्लान करता था कि मुझे छे मैना में यह करना है साथ मैन में यह करना है और उसके बाद आज नाटक कर रही हूं तुम आके वाइट वाला सलवार समीज पहन के चेयर पर बैठ गई एना बेले की तरह कि अलगी न्याय का माला जपने तुम अगर साफ हो तो सामने आके बिहार पुलिस यानि पटना पुलिस के पास आके बैठ जाओ और सब कुछ खोल दो दरवाजा कि ये देखिए ये ग्युनेगार है लोग इन लोगों ने मेरा माइंड वाश करके सुसान सिंग राजपूत को खतम किया था या मैं इनकी स् कर रही थी या मुझे पसंद नहीं था सुसान सिंग पहले तुम बोल रही थी कि मुझे जांच करो और आज तुम बोल रही हो क्या नामे कि मुझे न्याई मिलेगा इतना महांगा सुप्रिंग कूट लॉयर कर लिए क्याना में वकील हाइर कर लिया हाइरिंग के लिए किसक प्यारा हिंदुस्तान और आपकी पूरी टीम भटक रही है न्याई के लिए और बोल रही है न्याई चाहिए पाखंड बंद करो अगर सच्मुच अगर तुम्हें इमांदारी है तो तुम सामने आओ और जिस तरह से लगातार मुंबई पुलिस पता नहीं मुझे किसका घुणू बांध के बांध के नाचे जा रही है बिहार पुलिस के साथ जिस तरह से एक बिवहार हो रहा है जिसे मानों कि तालिवान का पुलिस आया हो अड़े बिहार पुलिस आई है अपने एक ओडिंग जांच कर रही है और मुकुल रोतगी साहब ने बोला है इस पर कि क्या नाम है कोई भी राज्य के पास यह अधिकार है कि उगर उसके पास कोई जांच है और किसी दूसरी राज्य में गया है तो उसको लीगल तरी ने भी कही है कि मुंबई पॉलिस ने सपोर्ट नहीं कर रही है और जिस तरीके से वो हर जगहां पर इन्वेस्टिकेशन के लिए और जा रहे हैं कर दो सब्सक्राइब देखिए मुंबई पुलिस जान बुझ के इनको एक वीडियो आपको ठूण लीजेगा पत्रकार महोदिया जब बरदस्ती उनके धक्का देके बोला जारा कि चलो चलो भोगया पेकप मैंने क्यूं क्या जरूवत है क्या मुंबई भारत का हिस्सा नहीं है मैं तो आपके चैनल के माध्यम से बोल रहा हूं कि जो भी बिहारी लोग वहां पे मुंबई में हैं और उनको पता चल रहा है कि बिहार पटना पुलिस के साथ अगा दुर बैवार वड़ा है यह को तरीका हुआ आप वेहिकल दे दो आप बोलो कि हाँ डिजल पेट्रॉल भढ़वा लेना बता यह आटो से घूम रहे हैं वहां पे और वह भी नहीं कि हवलदार भेजा गया है आई पिस ऑफिसर की टीम गई है और उसके साथ ऐसा बेवहार जब डॉक्मेंट्स मांगा जा रहा है तो बोल रहे हैं कि तिन घंटा के बाद मिलेगा यानि कहीं वह डॉक्मेंट्स कहीं जा के साफ हो रहा है डॉक्मेंट्स वह आप नहीं दे रहे हैं जो दे रहा है दूसरा प्रिंट आउट जो पुलिस मुख्याले के बाद भी वॉल दो कि आप independent है जो कुछ करना है कीजिए जो कुछ करना है उसे कोई दिकत नहीं है पुलिस है अपने कॉडिंग काम कर रही है उसको जादर दी दिये लेकिन सवाल है कि इसमें मैं पत्रकार महोद्या बोलते बोलते मेरा कंठ सुख जाएगा 20 घंटा बोल सकता हूँ इस पे पूरे लिप्थ है वहाँ पे इसमें मुंबई पुलिस के बड़े बड़े ओफिसर लिप्थ है अब वॉलिवूड के बड़े बड़े एक्टर अभिनेता नेपोटिजम के समड़ाज चलाने वाले सब लोग लिप्थ हैं इसमें हमारे अभिम पकड़े गए हैं जो इसके रूम पार्टनर तो उनको गिर्फतार नहीं वह इंडिपेंडेंट डेयार फिलिंग हैपी जब मन कर रहा है इधर में इंट्रिव्यू दे रहा है पाच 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 वर्ड का एंगलिसमें अरे छोटे उसाइब नहीं हुआ है ना और सबसे दिखा रहे हैं जंता को या पबलिक को या मीडिया को तरीके का स्टेंड मुंबई पुलिस और मुंबई सरकार का इस केस में है तो उसको लेकर आज ट्वीटर पे भी ट्रेंडिंग चल रहा था कि लोग अब उद्दव ठाकरे से इस्तिफा मांग रहे थे क्योंकि वो पूरी मुंबई पुलिस बहुत है इसमें सीवी इंक्वारी की जरूत नहीं है पत्रकार महोदेश सेना सोनिया सेना मैं अपनी सब्दों वापस लेता हूं सोनिया सेना उधर ठाकड़े अउनका पुत्र अधित्र ठाकड़े और वहां के मुख मंत्री दुबाड़ा बोल रहा हूं महारास्ता का मुख मंत्री ये लोग राहू हैं महारास्ता के लिए हर मसले में वो फेल हो चुके हैं उधर ठाकड़े हर मसले पे करोना मामला हो जीरो अभी तक बाइस सो किसान आत्मत्या कर लिया इनके राज में किसानों के मामले में फेल आज आपने देखा होगा दूध के लिए लोग वहां पे नाक में दम कर दिये हैं लोग दूब रहा हैं किसानों के मामले में दुबाड़ा फेल आपने मुंबई में जितने भी डेली बारिस हो रही है BMC आपका है और उस वहां का चीफ फिनिस्टर आप हैं उसमें भी फेल नगर पालिका की कामों में फेल आउसके बाद जो लाखो करोडों फैंस हैं जो इस भारत में भारत से बाहर सुसान सिंग राजपूत केस में तो महा फेल हो गए हैं आप सब चीज में य नहीं आ रहा है वहां कि महरास्ता के इस आसी सेलार जो बीजेपी प्रेसिडेंट हैं मुंबई की प्रेसिडेंट हैं उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि आप कर दीजिए अजीत पावार के बेटा उसने भी बोला कि सीबी आइज करा दो अरे साब खर्दो खतम करो इसको मामल प्रेसिया क्या है ठीक है लेकिन अपना जांच अगर देखे चली ठीक है अगर मालीजे की सीबी आई जांच अभी आप नहीं लाओ करेंगे कोई बात नहीं लेकिन जो पटना पुलिस के इंडिपेंडेंसी तो छोड़ दो जो उनके पैरों में अपने जो बेडिया डाल र सब्सक्रीं लेते हो या तुम लोग जानवुचिक आँख देखिये एक अपने कहावत सुना होगा एक आख बन्द करने की अंग जान बूच के मुकुल रोतिगी होंगे असाथ में शतीश मानिशिंदे होंगे अगर कोट जो भी कुछ बोलेगा कहीं नहीं कहीं कोट मुंबई पुलिस पे सवाल करेगा कि आपने किसके खिलाफ एफ आई आर किया है किसके खिलाफ कौन सी जांच बोड़ रही है किस पे आपने सिंगल पॉ कि जाओ सनम आओ सनम जाओ सनम यह हो रहा है और जब ही कोई कोई पूछती है मीडिया अनील अनील अदेशमुक से डेपरेशन में मड़ गया था डेपरेशन और सिंगल थे इस नौट बेग इसूट ठींगल कोई बात नहीं है यही बोले जाता है कि मुंबई पुलिस बोलत जो बड़ा मचली बोल रही है जो बड़ा समराज बोल रहा है आई ये लगातार बोलते रहेंगे लेकिन आपके चैनल के माध्यम से मैं देश के प्रधान मंत्री मोदी जी अमीद साजी और नितीश कुमार जी से मैं बोलता हूं कि तमाम पहलीओं पे जांच होनी चाहिए और साथ में पटना पुलिस के इंडिपेंडेंसी पे छूट मिलनी चाहिए कि मुंबई में जाए और जम कर जांच करें लेकिन जिस तरह से दुरभाग्यपूर्ण है जिस तरह से मुंबई पुलिस का हरकत कहीं ने कहीं ये सर्मसार करती है जिस तरह से वो लोग हरकत कर रहे है पर उनकी फैमिली के तरफ से कोई भी बयान नहीं आ रहा है पर अब तो उनकी फैमिली सारी सामने आ गई है पिदा जी ने रिया चकरवेतिक पर F.I.R. दच करा दिये तो वहां उनकी बहन श्वेता हो चाहें मीतु हो या फिर उनके जीजा हो अब श्वेता जो उनकी बहन है उन्होंने एक इंस्टार्ग्राम पे उन्होंने पोस्ट ढाली उसमें कहते हैं कि वह उन्होंने पम ने पिएम नेन्द मोदी से उम्मीद अगर इह लुग बोल रहा है कि यह अगर जैसे केके सिंग जी पुलिस क्यों करेगी यानि चट भी तुम्हारा पट भी तुम्हारा अगर सुसान सिंग राजपूत के परिवार चाहता है उनकी परिवार पेसेंश कर रहा था देख रहा था कि यह केस कहां तक जा रहा था लेकिन जैसे मुंबई पुलिस का बेहूदा हरकते सामने आया कि घ सांटा कुरूस में पुला के दोगंटा पूछतार कर लिए बदातहिए बताएगे हर आदमी से 2 गांटा दो घंटा देड़ घंटा दो घंटा देख मैंने किसी को डंडे लगा नहीं जा रहे हैं कि सब बाहर निकल के वह महेश भट आया हेलमेट पहन के अ फिर सिल्ड आ उसके बाद बोल रहा है हाँ मैंने कुछ चेड़े पर कोई शिकानी नहीं है पसीने नहीं है अर यार पुलिस आरे पंद्रा मीनट बिहार पुलिस को देदिये रिया चकरवरती को फन्द्रा मीनट मैंने क्या बोला पत्रकार्म होग दें हम बिहारी हैं असात में बिहारी पुलिस थूख दे तो जमीन में छेद हो जाए 15 मिनट से रिया चक्रवर्ती को मिल जाए बिहार पुलिस को मिल जाए सब कुछ साफ हो जाएगा कि इसके पीछे बड़ी मचली कौन है लेकिन रिया चक्रवर्ती के पीछे मुंबाई पुलिसी भी लगी हुई सपोर्ट कर रही है और साथ में बॉलीवूड का इनके पती सब लोग लगे हुए हैं कि इसको कैसे बचा लिया जाए यह मचली फस ली नहीं चाहिए अगर यह मचली फस गई तो उसके पीछे बड़ा असा जितने भी तार जुरे हुए हैं उस सब अपने आप आते जाएंगे सामने लेकिन रिया चक्रवर्ती के सामने इस सब लोग ढ पुलिस के हथा नहीं चाहिए लेकिन पत्रकार महोद्या जिस तरह से लगातार सोशल मीडिया पे और आप जिसे प्रकार्ण पत्रकार लोग जिस तरह से लगातार इस पर कॉश्चन किये जा रहे हैं कहीं न कहीं यह उन तमाम लोग जो बैठे हुए हैं वहां अंध बनके अंधा बनके गूंगे बनके बहड़े बनके उनको जगाएगा बहुत बहुत धन्यवाज सर।